नमस्कार, तो अब वक्त हो गया है वीकेबी टॉप 10 का। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की टॉप 10 खबरें। देश भर से जुटाए गए नमूनों की जीनोम सीक्वेंसिंग से पता चलता है कि कोरोना वायरस का डेल्टा वेरिएंट ही कोविड 19 महामारी का सबसे बड़ा कारण बना हुआ है। अन्य वेरिएंट के मुकाबले ये ज़्यादा संक्रामक और खतरनाक है। देश में मई जून के महीनों में की गई जीनोम सीक्वेंसिंग के नतीजे बताते हैं कि सतासी प्रतिशत संक्रमण डेल्टा वेरिएंट के कारण हो रहा है। सार्स कोव टू जीनोमिक्स कंसोर्शियम ने कहा कि जीनोम सीक्वेंसिंग के नतीजे ये भी बताते हैं कि वैक्सीन कोरोना वायरस के खिलाफ उच्च स्तरीय सुरक्षा प्रदान करता है। रेलवे ने एक नया कोच डेवलप किया है। इस कोच से ही रेलवे जल्दी ही ट्रेनों में एसी इकोनॉमिक क्लास की शुरुआत करने वाला है। हालांकि अभी इस क्लास का किराया तय नहीं किया गया है, लेकिन बताया जा
दुनिया भर में कोरोना का कोहराम है। इसका डेल्टा वेरिएंट जानलेवा साबित हो रहा है। वैक्सीन लेने के बाद भी संक्रमित होने वाले ज्यादातर लोगों में डेल्टा वेरिएंट का असर ही पाया जा रहा है। हालांकि वैक्सीन के असर में डेल्टा वेरिएंट का खतरा बहुत घट जाता है और संक्रमित होने वालों में बहुत कम लोगों को अस्पताल में भर्ती होने की नौबत आती है। वैक्सीन के बाद संक्रमण से मौतों का आंकड़ा तो और भी कम है। सिर्फ 9.8 प्रतिशत लोगों को ही भर्ती होने की जरूरत पड़ रही है, जबकि उनकी मौतों का आंकड़ा सिर्फ शून्य दशमलव चार प्रतिशत है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद की तरफ से कराए गए हालिया सीरो सर्वे से पता चला है कि देश की करीब एक तिहाई आबादी पर संक्रमण का खतरा अब भी बना हुआ है। संक्रमण पर नियंत्रण पाने के लिए टीकाकरण और लोगों का उचित व्यवहार बहुत मायने रखता है। दरअसल वैश्विक स्तर पर सबसे तेजी से फैलने वाला वेरिएंट डेल्टा ही है। इनमें भारत समेत दक्षिण एशियाई देश भी शामिल हैं। सिंगापुर जैसे देशों में इसका बहुत ज़्यादा प्रकोप नहीं देखा जा रहा है, क्योंकि वहां बड़े पैमाने पर टीकाकरण अभियान चलाया गया है और स्वास्थ्य सुविधाएं भी काफ़ी दुरुस्त है। कोरोना वायरस के ज़्यादातर म्यूटेशन इंग्लैंड, अमेरिका और भारत में ही सामने आए, लेकिन डेल्टा को छोड़कर अन्य वेरिएंट्स ऑफ कॉन्सर्स का भारत में बहुत कम उभार हुआ है। भारत के लिए चिंता का विषय केरल और महाराष्ट्र जैसे राज्य बने हुए हैं, जहां कोविड केस नियंत्रण में नहीं आ रहे हैं। स्वास्थ्य अधिकारियों ने उन राज्यों और जिलों की पहचान की है जहां से कोरोना के ज्यादातर मामले सामने आ रहे हैं और जिनके कारण देश में महामारी की तीसरी लहर आने की आशंका बनी हुई है।
रेलवे ने एक नया कोच डेवलप किया है। इस कोच से ही रेलवे जल्द ही ट्रेनों में एसी इकोनॉमी क्लास की शुरुआत करने वाला है। हालांकि अभी इस क्लास का किराया तय नहीं किया गया है, लेकिन बताया जाता है कि इसका किराया स्लीपर क्लास से थोड़ा ही ज़्यादा होगा। इस क्लास का कोड थ्री ई दिया गया है, जबकि डिब्बे के बाहर इसे एम से प्रदर्शित किया जाएगा। इस एसी थ्री इकोनॉमी कोच में तिरासी बर्थ की व्यवस्था है।
रेलवे ने एसी इकोनॉमी कोच को नए क्लास के रूप में चलाने का फैसला किया है। रेलवे बोर्ड से जारी एक निर्देश के मुताबिक एसी थ्री एंट्री लेवल के एसी कोच के लिए एसी इकोनॉमी क्लास बनाया गया है। अभी तक देश में जो भी रेलवे के एसी कोच चल रहे हैं, उनमें अधिकतम बहत्तर बर्थ की व्यवस्था है, लेकिन इस एसी थ्री इकोनॉमी कोच में तिरासी बर्थ की व्यवस्था है। इस कोच में भले ही बर्थ की संख्या बढ़ा दी गई है, लेकिन इससे यात्रियों को कोई खास असुविधा नहीं होगी। ऐसा इसलिए क्योंकि इस कोच को जर्मन तकनीक वाले एचएचबी प्लेटफॉर्म पर विकसित किया गया है। इस कोच को भारतीय रेलवे के रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला के इंजीनियरों ने विकसित किया है। परीक्षण में सफल होने के बाद इसके 25 से ज़्यादा कोच बना भी लिए गए हैं, ताकि इन कोचों को किसी रेगुलर ट्रेन में जोड़ा जा सके। इस कोच को मॉड्यूलर बनाया गया है ताकि यात्रियों को सफ़र करने में परेशानी नहीं हो। अभी तक इस कोच का किराया तय नहीं किया गया है, लेकिन इस कोच का किराया तय करने में वैसे लोगों का ध्यान रखा जाएगा जो अभी स्लीपर क्लास में सफ़र कर रहे हैं। रेलवे बोर्ड के अधिकारियों का कहना है कि इसका किराया स्लीपर से थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, लेकिन एसी थ्री टीयर से काफ़ी कम होगा। इस बारे में शीघ्र ही फैसला ले लिए जाने की उम्मीद है। ध्यान रहे, रेलवे ने करीब एक दशक पहले गरीब रथ के तौर पर एसी इकोनॉमी का प्रयोग किया गया था, लेकिन यह सफल साबित नहीं हुआ क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ले जाने के लिए इसके साइड बर्थ में एक्स्ट्रा मिडल बर्थ लगा दिए गए थे। इस वजह से इसमें यात्रा आरामदेह साबित नहीं हो सकी।
फोन टैपिंग का विवाद अभी भी थमा नहीं है कि इसी बीच झारखंड में सत्ताधारी झारखंड मुक्ति मोर्चा ने आरोप लगाया है कि दो साल पहले बीजेपी ने इजरायली कंपनी से ईवीएम हैक का सौदा किया था। जेएमएम के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने आरोप लगाया है कि 2019 में बीजेपी ने दुबई के अल बुर्ज खलीफा होटल में ईवीएम हैक करने का सौदा किया था। सुप्रियो भट्टाचार्य ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आरोप लगाया है कि हम लोगों के पास कुछ सूचनाएं हैं जो समय आने पर हम लोग सार्वजनिक करेंगे।
जेएमएम के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने ईवीएम हैक के सौदे की पोल खोली है। खुलासा किया है कि बीजेपी के शीर्ष नेता और चुनाव प्रबंधक दुबई के अल बुर्ज खलीफा होटल में रुके थे। उस वक्त वहां इजरायली कंपनी के प्रतिनिधि भी उस होटल में मौजूद थे। बीजेपी ने इजरायली कंपनी के साथ एक सौदा किया था, जिसमें तय हुआ था कि वह कंपनी ईवीएम हैक करेगी। हालांकि जेएमएम के इस दावे पर सवाल उठने शुरू हो गए हैं। कहा जा रहा है कि 2019 के झारखंड विधानसभा चुनाव में अगर बीजेपी ने ईवीएम हैक कर लिया था तो जेएमएम कैसे जीत गई। बीजेपी प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने कहा कि जेएमएम के नेता बेबुनियाद आरोप लगाने के एक्सपर्ट हैं। उन्हें बताना चाहिए कि 2019 में ही लोकसभा चुनाव में झारखंड की जनता ने बीजेपी को प्रचंड बहुमत दिया। उसके बाद विधानसभा चुनाव में जेएमएम को जनता का समर्थन मिला। ऐसे में इन्हें बताना चाहिए कि क्या विधानसभा चुनाव में इन्होंने दुबई में ईवीएम हैकिंग का सौदा किया था।
ये बात, ये बता दें कि साल 2019 के लोकसभा चुनाव में पहली बार बीजेपी के तत्कालीन पीएम प्रत्याशी लालकृष्ण आडवाणी ने ईवीएम हैकिंग का मुद्दा उठाया था। इसके बाद 2014 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को प्रचंड बहुमत मिलने के बाद कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी दल आरोप लगाते रहे हैं कि बीजेपी ईवीएम हैक कर चुनाव जीतती रही। हालाँकि अब तक इसके कोई पर्याप्त सबूत नहीं मिले हैं। चुनाव आयोग एक वक्त पर सभी राजनीतिक दलों को ओपन चैलेंज कर चुकी है कि वे आकर ईवीएम हैक करके दिखा दें, लेकिन उस वक्त कोई भी राजनीतिक दल ऐसा करने में विफल रही थी। इसके बाद से जब भी किसी चुनाव में बीजेपी को जीत मिलती है तो विपक्षी दल ईवीएम में छेड़छाड़ का आरोप लगाते रहे हैं।
केंद्र के साथ ममता बनर्जी का टकराव जारी है। इसका एक और नमूना सामने आया है। पश्चिम बंगाल सरकार के अनुसार अब से राज्य सरकार का कोई भी विभाग लोकसभा के सवालों के जवाब तैयार कर उन्हें सीधे तौर पर नहीं भेज पाएगा। राज्य सरकार ने निर्देश जारी कर कहा है कि लोकसभा के सभी सवालों के जवाब उच्च प्राधिकारी की मंजूरी से ही दिए जा सकेंगे। सब कुछ आवंटित समय के भीतर किया जाएगा। राज्य के मुख्य सचिव हरिकृष्णा द्विवेदी ने इस बाबत सभी विभागों के सचिवों को पत्र भेजा है।
पश्चिम बंगाल राज्य के मुख्य सचिव हरिकृष्ण द्विवेदी ने सचिवों को भेजे पत्र में कहा है कि 2019 में विभागों को लिखित तौर पर चेतावनी दिए जाने के बावजूद देखा गया है कि लोकसभा में भेजे गए सवालों के जवाब समय पर तैयार नहीं हो रहे थे। अब लोकसभा को भेजे जाने वाले प्रश्नों के जवाब निर्धारित समय से पहले तत्काल आधार पर तैयार करने होंगे और जवाब का मसौदा मुख्य सचिव के पास भेजना होगा। उनकी मंजूरी मिलने के बाद ही इसे लोकसभा में भेजा जाएगा। सूत्रों के मुताबिक कुछ मामलों में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मंजूरी मांगी जा सकती है। गौरतलब है कि ममता बनर्जी के तीसरी बार बंगाल में सत्ता में आने के बाद केंद्र और तृणमूल सरकार के बीच तनाव बढ़ गया है। राज्य पर केंद्र का दबाव बढ़ रहा है, खासकर कानून व्यवस्था के सवाल पर। हालाँकि पूरा मामला राजनीति से प्रेरित बताया जा रहा है, लेकिन इसे ममता सरकार हल्के में नहीं ले रही है। इसलिए लोकसभा से पूछे जाने वाले सवालों को लेकर सतर्कता बरती जा रही है, ताकि विभिन्न संवेदनशील मुद्दों पर प्रतिक्रिया किसी भी तरह से केंद्र के लिए हथियार न बन सके। प्रशासनिक सूत्रों के मुताबिक केंद्र सरकार के साथ विभिन्न मुद्दों से संबंधित सूचनाओं पर राज्य की स्थिति अक्सर मेल नहीं खाती। राज्य किसी विशेष मुद्दे पर केंद्र द्वारा दी गई जानकारी को स्वीकार नहीं करना चाहता है, बल्कि राज्य इसकी प्रतिसूचना पर प्रकाश डालता है। पिछले विधानसभा वोट से पहले ही राज्य सरकार ने विभिन्न क्षेत्रों में राज्य की प्रगति पर केंद्रीय सूचना का विरोध किया था। मुख्यमंत्री ने खुद केंद्र की सूचना की सत्यता पर सवाल उठाया था।
वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से चारों तरफ त्राही त्राही मची हुई है। कोरोना वायरस के कारण कई देशों का दृश्य मरघट सा देखने को मिला तो कई देशों की स्वास्थ्य प्रणाली पर वायरस का बुरा असर पड़ा। कुछ देशों का मानना है कि कोरोना वायरस की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई। उसकी उत्पत्ति की जांच दूसरे चरण के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चीन के आगे प्रस्ताव रखा है, मगर चीन ने विश्व स्वास्थ्य संगठन की कोविड 19 उत्पत्ति की जांच योजना को खारिज कर दिया है।
चीन ने गुरुवार को WHO की कोरोना वायरस की उत्पत्ति की जांच के दूसरे चरण को खारिज कर दिया। ऐसे में सबकी यही परिकल्पना बनी रही कि चीन जांच से बच रहा है। WHO ने इस महीने चीन में कोरोना वायरस की उत्पत्ति के अध्ययन के दूसरे चरण का प्रस्ताव रखा है, जिसमें वुहान शहर में प्रयोगशालाओं और बाजारों के ऑडिट शामिल है। जांच में अधिकारियों से पारदर्शिता की मांग की गई है, जिससे प्रक्रिया में कोई बाधा न आए। प्रतिक्रिया में चीन के राष्ट्रीय स्वास्थ्य आयोग के उपमंत्री जेंग यिक्सिन ने कहा कि हम इस तरह की उत्पत्ति अनुरेखण योजना को स्वीकार नहीं करेंगे, क्योंकि ये कुछ पहलुओं में सामान्य ज्ञान की अवहेलना करता है और विज्ञान की अवहेलना करता है। हमें उम्मीद है कि WHO चीनी विशेषज्ञों द्वारा दिए गए विचारों और सुझावों की गंभीरता से समीक्षा करेगा और वास्तव में कोविड 19 वायरस के मूल अनुरेखण को एक वैज्ञानिक मामले के रूप में मानेगा और राजनीतिक हस्तक्षेप से छुटकारा दिलाएगा। दरअसल इस पूरे मामले की शुरुआत दिसंबर 2019 से शुरू हुई, जब विशेषज्ञों के बीच वायरस की उत्पत्ति को लेकर विवाद शुरू हुआ। कोरोना वायरस का पहला ज्ञात मामला दिसंबर 2019 में मध्य चीनी शहर वुहान में सामने आया था। माना जाता है कि ये वायरस शहर के एक बाजार में भोजन के लिए बेचे जा रहे जानवरों से मनुष्य में आया था, जिसके बाद से पूरी दुनिया की नजर चीन से आए इस वायरस की जांच पर टिकी हुई है। जेंग इसे खारिज करते हुए WHO की योजना को बचकानी बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि जब हमने इस योजना के प्रारूप को पढ़ा तो चकित रह गए, क्योंकि यह इस परिकल्पना को सूचीबद्ध करता है कि प्रयोगशाला प्रोटोकॉल के चीनी उल्लंघन ने शोध के दौरान वायरस को लीक कर दिया था।
वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
तो ब्रेक के बाद आपका स्वागत है।
व्हाट्सएप ने हर किसी की ज़िंदगी को आसान बना दिया है। हालाँकि ज़रा सी चूक आपको भारी नुकसान भी पहुँचा सकती है। दरअसल व्हाट्सएप पर की गई कुछ गलती से आपके अकाउंट को बैन किया जा सकता है, साथ ही आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। ऐसे में व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते वक्त सावधानी बरतें। याद रखें, हाल ही में व्हाट्सएप ने 20 लाख भारतीय अकाउंट को बंद करने का ऐलान किया है। दुनिया भर में औसतन हर माह 80 लाख व्हाट्सएप अकाउंट बंद किया जा रहा है।
व्हाट्सएप ने जो सुविधाएँ दी है उसकी दुनिया मुरीद है, लेकिन हाल के दिनों में जिस तरह से सोशल मीडिया का दुरुपयोग किया जा रहा है उसे देखते हुए व्हाट्सएप ने सख्त नियम बनाए हैं और खाते तक बंद किए जा रहे हैं। अकाउंट को दो तरह से स्थायी और अस्थायी तौर पर बंद किया जाता है। स्थायी तौर पर बैन अकाउंट को दोबारा से नहीं एक्टिव किया जा सकेगा। स्पैम मैसेज भेजने वालों के खिलाफ व्हाट्सएप सख्त एक्शन लेता है। उन नंबरों को ट्रैक करता है जिससे दिन भर में हजारों की संख्या में मैसेज भेजे जाते हैं। बिना सेव नंबर से आने वाले मैसेज पर भी व्हाट्सएप नज़र रखता है। पैसा डबल करने की स्कीम भेजने की शिकायत पर अकाउंट बैन कर दिया जाता है। इसके अलावा पॉर्न, खास करके चाइल्ड पॉर्न कंटेंट को भेजने पर सीधे अकाउंट को बैन कर देता है। इस स्थिति में आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। व्हाट्सएप थर्ड पार्टी ऐप की मदद से व्हाट्सएप इस्तेमाल की इजाज़त नहीं देता है, लेकिन मार्केट में ऐसे कई सारे ऐप मौजूद है। व्हाट्सएप हर माह इनकी स्कैनिंग करता है जो थर्ड पार्टी ऐप चला रहे हैं। थर्ड पार्टी ऐप चलाने वाले अकाउंट को बैन कर दिया जाता है। यह अस्थायी बैन होता है। स्विच करने पर दोबारा से अकाउंट को एक्टिव किया जा सकता है। थर्ड पार्टी ऐप में ओरिजिनल ऐप के मुकाबले ज़्यादा फीचर्स होते हैं। अगर कोई व्हाट्सएप हैक करने की कोशिश करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा सकती है। जेल की हवा खानी पड़ सकती है। भारी जुर्माना भी लगाया जा सकता है। फिल्म या अन्य सामग्री की पायरेसी करने पर भी अकाउंट को बैन किया जा सकता है।
जंतर मंतर पर किसानों का पहले ही दिन प्रदर्शन फुस नजर आ रहा है। सुबह 11 बजे से 200 किसानों का प्रदर्शन शुरू होना था, लेकिन 12 बजे के बाद शुरू हो पाया, क्योंकि प्रदर्शनकारी समय पर जंतर मंतर नहीं पहुँचे। राकेश टिकैत समेत 200 किसान सिंघू बॉर्डर से ही देरी से निकले तो रास्ते में उनकी बस खराब हो गई, जिसके बाद उन्हें दूसरी बस से रवाना किया गया। बसों के जरिए 200 किसान 12 बजे के आसपास दिल्ली के जंतर मंतर पहुँचे हैं।
अपनी मांगों को लेकर किसान अडिग है। बात सरकार तक रखने का उनका प्रयास जारी है। इस क्रम में नई दिल्ली में जंतर मंतर पर किसानों का धरना प्रदर्शन होने वाला है। प्रदर्शन के पहले दिन गुरुवार को 200 किसान देर से ही सही जंतर मंतर पहुँचे। संयुक्त किसान मोर्चा के नेताओं के साथ भाकियू नेता राकेश टिकैत भी शामिल है। कुल मिलाकर चार बसों के जरिए 200 किसान धरना प्रदर्शन के लिए जंतर मंतर पहुँचे हैं। तीनों केंद्रीय कृषि कानूनों को पूरी तरह से वापस लेने की मांग को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर पर 200 किसानों का धरना प्रदर्शन शुरू हुआ।
दिल्ली एनसीआर के बॉर्डर सिंघु, टीकरी, शाहजहांपुर और गाजीपुर में भी किसानों का धरना प्रदर्शन जारी है। आगामी 9 अगस्त तक जंतर मंतर पर प्रदर्शन करने की अनुमति दिल्ली पुलिस की ओर से मिल गई है। बताया जा रहा है कि उपराज्यपाल अनिल बैजल के निर्देश पर दिल्ली पुलिस और किसान प्रदर्शनकारियों के बीच सहमति बनी। दिल्ली पुलिस की ओर से अनुमति के तौर पर 200 प्रदर्शनकारी 9 अगस्त तक रोजाना जंतर मंतर पर सुबह 11 से शाम 5 बजे तक प्रदर्शन कर सकेंगे। सूत्रों के अनुसार जंतर मंतर जाने वाले 200 किसानों की बसों को सिंघू बॉर्डर पर रोका जाएगा। यहाँ बसों में बैठे प्रदर्शनकारियों व उनके आधार कार्डों की जांच की जाएगी। पुलिस यह भी देखेगी कि 200 से ज्यादा प्रदर्शनकारी बसों में तो नहीं बैठे हैं। इसको लेकर भारी संख्या में पुलिस व सुरक्षा बलों के जवान तैनात किए गए हैं। संसद घेराव के मद्देनजर दिल्ली पुलिस की ओर से सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं। नई दिल्ली जिले में तकरीबन प्रत्येक मार्ग पर मजबूत बैरिकेडिंग कर भारी संख्या में दिल्ली पुलिस व पैरामिलिट्री की तैनाती की गई है।
मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह की मुश्किलें और बढ़ती जा रही है। अब उनके खिलाफ मरीन ड्राइव पुलिस स्टेशन में रंगदारी का मामला दर्ज किया गया है। परमबीर सिंह पर एक बिजनेसमैन से रिश्वत मांगने का आरोप है। मुंबई पुलिस के अनुसार दर्ज एफआईआर में कुल आठ लोगों के नाम हैं, जिनमें से छह पुलिसकर्मी शामिल हैं। इस मामले में पुलिस ने अब तक दो नागरिकों को गिरफ्तार किया है। जांच का दायरा लगातार बढ़ता जा रहा है।
हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की खुली जांच करने के लिए भ्रष्टाचार रोधी ब्यूरो को अनुमति दी है। अब उनके खिलाफ एक और मामले में भी कार्रवाई हो सकती है। परमबीर सिंह पर ठाणे में पुलिस प्रमुख रहते समय मालाबार हिल्स इलाके में आधिकारिक अपार्टमेंट में रहने पर उसका किराया न चुकाने का भी आरोप है। ये राशि अब लाखों में पहुंच गई है। परमबीर सिंह को 18 मार्च 2015 को ठाणे का पुलिस आयुक्त नियुक्त किया गया था। इससे पूर्व वह मुंबई में स्पेशल रिजर्व पुलिस फोर्स के एडिशनल डीजीपी थे। परमबीर सिंह को मलाबार हिल्स के नीलिमा अपार्टमेंट में आवास उपलब्ध करवाया गया था, लेकिन ठाणे में पोस्टिंग होने के बाद भी उन्होंने अपार्टमेंट खाली नहीं किया। 17 मार्च 2015 से 29 जुलाई 2018 तक किराए और पेनल्टी को जोड़कर उनके ऊपर 5,410 लाख रुपए बकाया थे। इसमें परमबीर सिंह 2,943 लाख रुपए अदा कर चुके हैं। चौबीस लाख सड़सठ हजार रुपए अभी भी उन पर बकाया है। बता दें कि पोस्टिंग अवधि समाप्त होने के बाद 15 दिन के भीतर सरकारी आवास में रहने की छूट दी जाती है। इस दौरान सरकार लाइसेंस फीस वसूलती है, लेकिन समय पर आवास न खाली करने पर किराए के साथ पेनल्टी भी देनी होती है। परमबीर सिंह और महाराष्ट्र के तत्कालीन गृह मंत्री अनिल देशमुख के बीच विवाद होने से पहले परमबीर सिंह ने बकाया माफ करने की अपील भी की थी, क्योंकि उनके परिवार को मुंबई में रहने के लिए जगह चाहिए थी। इसके अलावा महाराष्ट्र पुलिस के दो अधिकारियों ने सिंह पर पैसे लेने और पुलिस दल में वापस बहाल करने के लिए करोड़ों रुपए की मांग करने का आरोप लगाया है। राज्य सरकार ने एसीबी से जांच करने को कहा है। परमबीर सिंह ईडी के भी रडार पर है।
सेंट्रल यूनिवर्सिटी व महाराजा रणजीत सिंह पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी जालंधर ने एक ऐसा केमिकल ईजाद किया है जो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर में इस्तेमाल हो सकेगा। इस पर बहुत कम खर्च आएगा। इसके इस्तेमाल से न केवल कंसंट्रेटर की कीमत काफ़ी कम हो जाएगी, बल्कि बिजली के उपयोग की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे में ये लोगों की ज़िंदगी बचाने के साथ साथ इको फ्रेंडली भी रहेगा। कोरोना के संभवित तीसरी लहर के दौरान ये बड़े काम का सिद्ध हो सकता है।
कोरोना संक्रमण को देखते हुए दुनिया भर में शोध हो रहे हैं। जैसे जैसे असुविधा से पाला पड़ रहा है वैसे वैसे उनका कार्ड भी तैयार हो रहा है। इसमें बड़ी भूमिका वैक्सीनेशन की तो है ही, लेकिन बीमार पड़ने पर ऑक्सीजन की दिक्कतों का भी हल ढूंढा जा रहा है। महाराजा रंजीत सिंह पीटीयू के कुलपति डॉक्टर बूटा सिंह व केंद्रीय यूनिवर्सिटी के डीन डॉक्टर वीके गर्ग ने बताया कि कोरोना काल में हेल्थ सेक्टर सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है। इसके चलते दोनों यूनिवर्सिटीज के एमओयू के चलते दोनों ही यूनिवर्सिटीज ने मिलकर ऐसे केमिकल की शोध की है जो कोरोना की संभावित तीसरी लहर में लोगों की जिंदगी सस्ते में बचा सकेगा। यह प्रारंभिक तौर पर ही काफी कारगर साबित हो रहा है। डॉक्टर वी के गर्ग ने बताया कि दरअसल मरीजों के लिए ऑक्सीजन की प्योरिटी पचानवे फीसदी चाहिए होती है। इस नए शोध में इसमें तिरानवे से सत्तानवे तक प्योरिटी आ रही है। सफलता से हम उत्सुक हैं। विभिन्न कंपनियों के साथ भी टाई अप किया जा रहा है और इसको पेटेंट कराने की प्रक्रिया भी शुरू की जा रही है। शोधकर्ताओं ने बताया कि आजकल कंसंट्रेटर में जियोलाइट केमिकल इस्तेमाल किया जा रहा है। इसको पहले 600 डिग्री तापमान पर गर्म करना पड़ता है। ऐसे में बिजली की बहुत ज़्यादा खपत होती है। नए ईजाद किए केमिकल मेटल ऑर्गेनिक फ्रेमर को रूम टेम्परेचर पर ही इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐसे में बिजली की भी बचत होगी और पर्यावरण का भी नुकसान नहीं होगा और मरीज के लिए शुद्ध ऑक्सीजन भी तैयार कर ली जाएगी। इसके अलावा इस पर लागत भी कम होगी और मरीज को सस्ते में इलाज मिल सकेगा। तीसरी लहर के दौरान इस तरह के कंसंट्रेटर बहुत उपयोगी साबित हो सकते हैं।
कर्नाटक में एक बार फिर से राजनीतिक नाटक शुरू होने के प्रबल संकेत मिल रहे हैं। राज्य में नेतृत्व परिवर्तन की चर्चाओं के बीच मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने कहा कि बीजेपी नेतृत्व की ओर से जो भी फैसला होगा मैं उसे मानने के लिए तैयार हूं। राज्य में 26 जुलाई को हमारी सरकार के दो साल पूरे हो रहे हैं। इस मौके पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया जाना है। इसके बाद मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मिलूंगा और वो जो भी कहेंगे मैं उसका पालन करूंगा।
कर्नाटक में सियासी उथल पुथल पर विराम लगता दिख रहा था, लेकिन वह हकीकत नहीं। राज्य में नेतृत्व परिवर्तन के अटकलें तेज होती जा रही है। हालांकि मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा आश्वस्त दिख रहे हैं। उनका कहना है कि बीजेपी को सत्ता में वापस लाना मेरा कर्तव्य है। मैं सभी पार्टी कार्यकर्ताओं और अपने सहयोगी नेताओं से अपील करता हूं कि इस मिशन में मेरा साथ दे। अति उत्साही येदियुरप्पा ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, होम मिनिस्टर अमित शाह और पार्टी चीफ जेपी नड्डा का मुझ पर विशेष स्नेह और विश्वास रहा है। आप सभी जानते हैं कि पार्टी की ओर से ऐसे किसी व्यक्ति को कोई पद नहीं देने का फैसला लिया गया है जिसकी आयु 75 साल से अधिक हो गई हो, लेकिन मेरे काम की सराहना करते हुए आयु 78 के पार होने के बाद भी उन्होंने मुझे यह ज़िम्मेदारी दी थी। मेरा काम पार्टी को मज़बूत करना है। केंद्रीय नेतृत्व की ओर से मुझे 25 जुलाई को आदेश दिया जाएगा और उसके मुताबिक मैं 26 जुलाई से काम शुरू कर दूँगा। सरकार के दो साल पूरे होने के मौके पर हमारा 26 जुलाई को एक विशेष आयोजन है। बीते सप्ताह ही बी एस येदियुरप्पा दिल्ली दौरे पर गए थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई नेताओं से मुलाकात की थी। इसके बाद से ही यह माना जा रहा था कि उन्हें सेंट्रल लीडरशिप ने सीएम पद से हटने को कह दिया है। हालाँकि बेंगलुरु लौटने पर येदियुरप्पा ने ऐसी अटकलों को खारिज करते हुए कहा था कि लीडरशिप की ओर से उन्हें पद पर बने रहने को कहा गया है। मगर बीजेपी सूत्रों का कहना है कि येदियुरप्पा से नेताओं के मतभेद के अलावा उनकी उम्र के चलते भी नई लीडरशिप खड़ी करने पर विचार चल रहा है।
तो टॉप टेन के खबरों के साथ आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKB NEWS के साथ। नमस्कार।